Hello friends, welcome to AK Invest Academy. Hope you and your family are safe in the situation we as a nation are facing today. Corona virus के केसेस दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, सिचुएशन काफ़ी ख़राब सी दिखती है, बट अगर हम इस बात को ही सोचते रहें तो हम कुछ खास कर भी नहीं पाएंगे। एक ही सोल्यूशन है हम सबके पास कि हम घर पर रहें, सेफ रहें एंड 100% अवॉइड करें घर से बाहर निकलना। यही एक सोल्यूशन बचा है अब हम सबके पास इस वायरस की चेन को ब्रेक करने का। तो be calm, be positive and stay at home guys. I sincerely request all of you. आज की वीडियो एक update video है HDFC limited के स्टॉक पर, जिस पे मैंने एक swing trade अपॉर्चुनिटी शेयर की थी 11th April 2021 को अपने इसी यूट्यूब चैनल पर। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ ऊपर आई बटन पे क्लिक कर कर पहले वो वीडियो चेक कर लें एंड उस वीडियो के बाद आकर वापस इस वीडियो पर कंटिन्यू कर लें। इस वीडियो में मैं यही डिस्कस करना चाहता हूं कि पिछले टू वीक्स में जब मैंने ये swing trade अपॉर्चुनिटी शेयर की थी अपने चैनल पर, तब से लेकर अभी तक स्टॉक में क्या हुआ है एंड आगे आने वाले टाइम में मुझे क्या लगता है कि क्या मूवमेंट रह सकती है स्टॉक के प्राइजेस में। अगर मैं फंडामेंटल्स की बात करूं तो फंडामेंटल्स स्टेज द सेम जो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में डिस्कस किए थे, because दो हफ्ते में कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स में कोई चेंजेस नहीं आते, तो आप फंडामेंटल वाइज उस वीडियो में चेक कर सकते हैं जो मैंने शेयर किया था। अब स्टॉक प्राइस मूवमेंट के लिए आइए सीधा चार्ट पर चलते हैं। अगर हम चार्ट पर देखें तो ये वो जगह है जहाँ मैंने स्टॉक, अ, शेयर किया था आप सबके साथ, जब स्टॉक का प्राइस 2513 चल रहा था। उसके बाद नेक्स्ट डे अराउंड 4% की करेक्शन दिखाई स्टॉक ने, because अगर आपने पिछले 2-3 हफ्ते में देखा हो तो मार्केट हर मंडे काफ़ी गैप डाउन खुलती है because of rising corona virus cases. Weekend पे वो केसेस एक्यूमुलेट हो जाते हैं और काफ़ी बड़ा जंप आ जाता है इन कंपैरिजन टू फ्राइडे। तो मार्केट, अ, एवरी वीक मंडे को गैप डाउन ही हो रही है। तो, अ, मार्केट ने एक अपॉर्चुनिटी दी थी कि आप 2500 की जगह 2400 के आसपास भी शेयर को ख़रीद सकते थे, अ, ट्वेल्थ अप्रैल को। फिर 3 दिन में ही, 4 दिन में ही, वो मत-, अ, मान लीजिए एक वीक में स्टॉक ने अप मूव दे दी एंड फ्राइडे को स्टॉक, फ्राइडे मीन्स सिक्सटीन अप्रैल को स्टॉक अराउंड 2600 का हाई लगाया, टू बी प्रिसाइज 2590। अगर कोई पर्सन यहाँ पर परचेज करके यहाँ पर एग्जिट कर चुका है अपने स्टॉक से, अ, तो I would say he is lucky, because 5 से 7% की swing trade मिल गया, अ, 3-4 दिन में ही। तो मार्केट ने फिर से करेक्शन दिखाया एंड, अ, ट्वेंटी अप्रैल को स्टॉक ने 2406 का लो बनाया close to this level and twenty second April को स्टॉक ने 2373 का लो बनाया। अगर आप यहाँ पर देखें तो ये वो सपोर्ट एरिया है जो स्टॉक ने ट्वेंटी नाइन जनवरी 2021 को भी छुआ था। अगर आप स्ट्रेट लाइन देखें तो। तो सेम लेवल पे स्टॉक ने फिर से सपोर्ट लिया है एंड फिर से स्टॉक ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। अगर मेरा व्यू पूछें आप तो अभी भी सेम है, मुझे सेम लगता है, सेम ही ट्रिगर्स हैं कि एक राउंडिंग बॉटम का पैटर्न बन रहा है। अब अब कई लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि जब मैंने पहले वीडियो दिखाई थी तब तो ये ऐसा राउंडिंग बॉटम था। हाँ, ऐसा ही था, बट मार्केट में जब ये टेक्निकल पैटर्न्स बनते हैं एंड ये प्राइस मूवमेंट्स की पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है, जब ये ऐसे पैटर्न्स बनते हैं तो वो बिल्कुल एक्यूरेट नहीं बनेंगे, वो अप्रॉक्सीमेट ही होंगे। तो अगर मैं इस राउंड को यहाँ से ऐसे मोड़ दूँ तो वो भी ठीक है, वो भी गलत नहीं है। तो अगर आप नेकेड आई से देखें तो भी आपको दिख रहा होगा कि एक राउंडिंग बॉटम का पैटर्न ही बन रहा है। Second trigger also stays the same कि थर्ड मई को कंपनी के quarterly results हैं एंड अगर पिछले दो क्वार्टर्स देखें तो कंपनी के स्टॉक ने 10 से 15 परसेंट की मूव दिखाई है एवरी क्वार्टरली रिजल्ट पे। इस इस क्वार्टरली रिजल्ट पे भी सरप्राइज़ दिखाया रिजल्ट्स ने, मतलब एक्स एस्टिमेट्स को बीट किया था रिजल्ट्स ने, इधर भी एस्टिमेट्स को बीट किया था रिजल्ट्स ने, तो स्टॉक ने अच्छी खासी पॉजिटिव मूवमेंट दिखाई थी। तो वही मुझे इस लेवल से भी 10 से 15 परसेंट की अपसाइड दिखती है स्टॉक में। अगर 10 परसेंट ऊपर जाता है तो स्टॉक ये वाले लेवल तक आराम से पहुंच जाएगा एंड अगर 15 परसेंट जाता है तो ये वाले लेवल तक आराम से पहुंच जाएगा। जो लोग इस स्टॉक में एंटर करके एग्जिट कर चुके हैं पाँच से सात परसेंट के प्रॉफिट में, वो दोबारा भी इन लेवल्स पर एंटर कर सकते हैं because जो पैटर्न है वो कंप्लीट होता दिखता है मुझे। एंड सेकेंडली, जो लोग पहले एंटर नहीं हुए थे स्टॉक में किसी भी कारण, वो यहाँ पर भी अपनी पोजीशन बना सकते हैं close to twenty five hundred, because upside target अभी भी टेन टू फिफ्टीन परसेंट का इंटैक्ट है मेरे अकॉर्डिंग। बट अपना ड्यू डिलीजेंस ज़रूर कीजिए before taking any position because this is just share for educational purpose. Hope आप सबको आज की वीडियो यूज़फुल लगी हो एंड अगर लगी है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए, रिलेटिव से शेयर कीजिए, ताकि वो लोग भी बेनिफिट उठा पाएँ ऐसी किसी अपॉर्चुनिटी का। सेकंड, अभी जो माहौल चल रहा है, अगर आप ऐसी चीज़ें लर्निंग्स शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ तो माइंड डाइवर्ट होता है एंड आप एक कुछ नई चीज़ भी सीखते हैं। तो I would say, I would urge you to share with as many as you can. किसी भी क्वेरी के लिए आप दिए गए कॉन्टैक्ट्स पर रीच आउट कर सकते हैं। हमारा Telegram Channel भी आ गया है दोस्तों, उसे ज़रूर ज्वाइन करें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। I am Amanpreet, thanks for watching the video guys, take care, bye bye.